हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने व्यक्तिगत राजनय और सर्वाधिकारवादी राजनय पर डिस्कस किया था। इसमें, इस वाले वीडियो में जो हमारा टॉपिक है वो है खुला राजनय और गुप्त राजनय। देखिए, जैसा कि शब्द से ही हमें समझ में आता है, open and secret diplomacy. Open का मतलब खुला हुआ और गुप्त का मतलब जो छिपाया जाता हो। खुला जो जनता के समक्ष प्रकट हो, जनता का समर्थन हो, और गुप्त का मतलब जो जनता से छिपाया जाता हो। देखिए, खुला राजनय की जब हम बात करते हैं तो वर्तमान में खुला राजनय की प्रवृत्ति ही प्रचलित है। आज राष्ट्रों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो संधियाँ और समझौते तथा राजनीतिक व्यवहार किया जाता है, उसकी जानकारी जनसाधारण को प्राप्त होती है। प्राय सभी प्रजातांत्रिक राष्ट्रों द्वारा खुले राजनय का सहारा ही लिया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और भारत जैसे लोकतांत्रिक राष्ट्रों ने अपने प्रजातंत्रीय संविधान के आधार पर खुले राजनय को ही अपनाया है। खुले राजनय से तात्पर्य राजनय का उन आकांक्षाओं से प्रभावित और संचालित होना है। नैतिक और आदर्शात्मक आधार पर ही इसका समर्थन किया जाता है, अर्थात जो जनता को पता हो, जनता के समक्ष हो, जनता को जिनकी जानकारी हो। देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के बाद से ही इस प्रकार के राजनय का समर्थन किया जाने लगा है। अमेरिकी राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन के चौदह सिद्धांतों में पहला यही था कि सभी शांतिपूर्ण समझौते खुले रूप में किए जाने चाहिए तथा राजनय का संचालन जनतांत्रिक तरीके से बहुमत की राय के अनुसार ही किए जाना चाहिए। श्री विल्सन ने खुली वार्ताओं तथा विदेश संबंधों पर भी प्रजातांत्रिक नियंत्रण पर ही बल दिया था, अर्थात खुली वार्ताएँ हों और ज, ज, और विदेशी जो संबंध हैं वो प्रजातांत्रिक तरीके से ही होने चाहिए। इस विल्सोनियन राज राजनय का अर्थ था वार्ताओं का खुला स्वरूप और शक्ति संघर्ष के स्थान पर सामूहिक सुरक्षा जो प्रजातंत्रीय व्यवस्था से नियंत्रित होती हो। रूसी लेखक अनाटोलेव ने अपनी पुस्तक आधुनिक राजनय में यह दावा किया है कि सोवियत सरकार ने शांति के आदेश में प्रकट रूप से किए गए प्रकट समझौते के सिद्धांत को सबसे पहले प्रतिपादित किया था। उसी ने ही समस्त वार्ता को खुला और आम जनता के समक्ष रखने का दृढ़ उद्देश्य घोषित किया था। इसी उद्देश्य से प्रेरित होकर जार तथा रूस की अस्थायी सरकार द्वारा की गई सभी संधि व समझौते प्रकाशित किए गए थे।
सरदार के एम पाणिकर ने 1956 ईस्वी में प्रकाशित अपनी पुस्तक राजनय का सिद्धांत और व्यवहार में अनजाने ही अनाटोलिव के इस मत की पुष्टि की है कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात से ही वार्ताएँ खुले रूप में होने लगी हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के विदेश मंत्री जेम्स ब्रायन तो मत्स्य कटोरे के राजनय में विश्वास करते थे। देखिए, मत्स्य कटोरे का राजनय से तात्पर्य है कि कि जिस प्रकार कमरे के बीच मेज पर कांच के बॉल में एक मछली रखी हुई है है ना, जो तैर रही है और वो सबको दिखाई देती है। तो मत्स्य कटोरे मतलब मछली का कटोरा जो खुला हुआ है, जिसको हर कोई देख सकता है, सबको वो दिखाई देती है और सबको मालूम होती है। तो ठीक उसी प्रकार से इसको बोलते हैं मत्स्य कटोरे का राजनय। इसी प्रकार से राजनयिक वार्ता भी सभी को दिखाई देती है और सभी को मालूम होती रहती हैं। आज अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में पत्रकारों, रेडियो रे, रेडियो तथा टेलीविज़न प्रतिनिधियों को आने की भी छूट है। संयुक्त राज्य अमेरिका के विदेश सचिव डॉक्टर हेनरी किसिंजर ने एक बार कहा था कि वे तथा राष्ट्रपति निक्सन कांग्रेस के साथ सहयोग की नीति अपनाएँगे तथा विदेश संबंध जहाँ तक संभव हो खुले रूप में ही किए जाएँगे। अब इसके खुले राजनय के पक्ष की जब बात आती है तो पक्ष में निम्नलिखित तर्क दिए जा सकते हैं कि आवश्यकता के समय जनता द्वारा, भाई खुले राजनय में क्या होगा कि राजनय जो है, संधियाँ या वार्ताएँ जो है वो ओपन रहेंगी, जनता को उनकी जानकारी रहेगी, जनता के समक्ष रहेंगी। तो ऐसे समय में क्या होगा कि जब आवश्यकता होगी तो जनता द्वारा धन और जीवन का बलिदान किया जा सकता है। इसलिए सरकार द्वारा उन्हें सभी अंतर्राष्ट्रीय संधियों एवं समझौतों से अवगत रखना चाहिए। दूसरा तर्क है कि प्रजातंत्रात्मक सरकार जनता के प्रति उत्तरदायी होती है और इस उत्तरदायित्व के निर्वाह के लिए जनता को तथ्यों से अवगत करना अनिवार्य होता है। तो इसलिए प्रजातांत्रिक सरकार जो जनता के प्रति उत्तरदायी होती है तो उसके लिए गए समस्त फैसले भी जनता को जान, जान जनता को एक तरह से जानकारी उस उनकी होनी चाहिए। तीसरा तर्क दिया जा सकता है कि यदि राजनयिक कार्यों पर जनता का संरक्षण एवं नियंत्रण रहेगा तो राजनीतिज्ञ विनाशकारी युद्धों का वातावरण वातावरण नहीं बना पाएँगे तथा जनता को ज़बरदस्ती युद्ध में नहीं झोंका जा सकेगा। इसी प्रकार नेक्स्ट पॉइंट है कि खुले राजनय की व्यवस्था में भी महत्वपूर्ण विषयों पर व्यक्तिगत रूप से विचार विमर्श किया जा सकता है और समझौता हो जाने के बाद उसे जनता की जानकारी हेतु प्रकाशित किया जा सकता है। तो हम देखते हैं कि आज के लोकतांत्रिक युग में या प्रजातंत्रीय युग में ज़्यादातर संधि और समझौते जो होती हैं, वार्ताएँ जो होती हैं, हम न्यूज़पेपरों में उनको पढ़ सकते हैं, हम समाचार में उनको, टेलीविज़न में उनको देख सकते हैं। अर्थात सब कुछ ओपन है, किस देश ने किस किस देश के साथ कौन सी संधि की, कौन सा समझौता किया, है ना, उसके क्या लाभ हैं, क्या हानि है, एक लंबा सा डिस्कशन भी होता है समाचार पत्रों में, हम डेली पढ़ते हैं। तो इस प्रकार खुला राजनय जो है वो जनता के जन या कहिए अपन कहें कि जनतांत्रिक जो विचारधारा है, जनतांत्रिक जो देश हैं उनमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और उसका एक रीज़न ये है कि जनता को जब देश के बारे में पता होगा तो जनता भी अपने देश के लिए न्यौछावर के लिए तैयार रहेगी। नेक्स्ट जो है इसमें वो है गुप्त राजनय। देखिए गुप्त राजनय जैसा कि इसके शब्द से ही हमें पता चल रहा है कि इसके अंतर्गत लिए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय समझौते और संधियाँ गुप्त रखी जाती हैं, उनको सामान्य जनता के सम्मुख प्रकाशित नहीं किया जाता और राजनय का यह स्वरूप ताना तानाशाही देशों में अपनाया जाता है। किंतु यह वहीं तक सीमित नहीं है। प्रथम विश्व युद्ध के समय मित्र राष्ट्रों ने इटली तथा अन्य राज्यों से जो गुप्त संधियों में अनेक वादे किए उनको तटस्थ रखा जा उनको तटस्थ रखा जा, जा सके तथा अपने पक्ष में कार्यरत किया जा सके, इसलिए इस तरह की जो संधि और समझौते या जो अपन कहें diplomacy जो है वो अस्तित्व में आई। इन गुप्त संधियों के कारण पेरिस का शांति सम्मेलन सफल नहीं हो सका। मित्रता एवं सहयोग के लिए की जाने वाली अनेक संधियों में गुप्त प्रावधानों का समावेश होता है। मई उन्नीस सौ उनतालीस का इटली जर्मनी का समझौता तथा अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस की रूस जर्मनी की संधि गुप्त राजनय के ही परिणाम थे तथा सन 1945 का याल्टा समझौते में भी गुप्त प्रावधानों की जानकारी होने पर अंतर्राष्ट्रीय असंतोष का सूत्रपात हुआ। अर्थात क्या होता है कि कई राष्ट्र किसी तीसरे राष्ट्र के खिलाफ गुप्त संधि और समझौते कर लेते हैं, जिसमें जिसमें शोषण का भी भय रहता है, अत्याचार का भी भय रहता है और कब किसके खिलाफ षड्यंत्र कर दें उसका भी इसमें भय रहता है। गुप्त राजनय के पक्ष में प्राय निम्नलिखित तर्क भी दिए जाते हैं कि एक सफल राजनेता राजनय का गुप्त रहना अनिवार्य है। अर्थात इसके जो समर्थक हैं वो ये मानते हैं कि राजनय को हमेशा गुप्त रहना चाहिए। गुप्त रूप से इसी प्रकार दूसरा तर्क दिया जा सकता है कि गुप्त रूप से किए गए समझौते में सौदेबाजी अधिक खुलकर की जा सकती है तथा राष्ट्रीय हित की रक्षा के लिए अधिक उपयोगी निर्णय लिए जा सकते हैं। खुले राजनय में जनता की आलोचना के भय से राजनयिक निर्णय लेने में हिचकिचाहट दिखाते हैं, जबकि गुप्त राजनय में ऐसा नहीं होता क्योंकि सारी संधि और समझौते गुप्त होते हैं।
ठीक इसी प्रकार यदि गुप्त राजनय का आचरण नहीं किया जाए तो राजनयिज्ञों को प्रचार में रुचि लेनी होगी तथा वे अपने कर्तव्य मार्ग से हट जाएँगे। उनको जनता के क्षणिक दुराग्रहों से भी प्रभावित होना पड़ेगा, ऐसा भी तर्क दिया जाता है। इसके अलावा खुले राजनय की समस्याओं का निर्धारण गुप्त राजनय में ही है। खुले राजनय के अंतर्गत पत्रकारों, सांसदों व प्रमुख अधिकारियों द्वारा समय समय पर दी जाने वाली सूचनाएँ रहस्योद्घाटन करने वाली होती हैं। ये सूचनाएँ राष्ट्रों के मध्य संबंधों को कटु बना देती हैं, जैसा कि पेंटागन पेपर्स के कारण भारत अमेरिका के तथा अमेरिकी वाइस एडमिरल के साक्ष्य के कारण जापान अमेरिका के संबंध कटु हो गए थे और गुप्त राजनय में इस प्रकार का भय नहीं रहता। देखिए, जब हम diplomacy की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की बात करते हैं, संधियों की बात करते हैं, समझौतों की बात करते हैं, तो हम किसी एक निष्कर्ष पर पहुँचना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि किसी भी राजनय के किसी भी प्रकार की अपने कुछ समर्थन के तर्क होते हैं, कुछ उसके विरोध के तर्क होते हैं, या अपन ये कहें कि हर थ्योरी का अपना एक पक्ष होता है और एक विपक्ष होता है। तो किसी एक निष्कर्ष पर हम नहीं पहुँच सकते। बट ये है कि हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय राजनय की जब बात करते हैं एज ए स्टूडेंट, हमें सभी को पढ़ना है और सभी को उनके।